यूट्यूब कॉमेंट में इसा लिखा है, आरीजीत इस गिवन ग्रेट मुजिक, बिकोज हमारी पब्लिक भी इतनी महान है कि उनको नहीं पता कि कंपोजर कोई चीज होता है, जो गाना बनाता है, जो सिंगर है, उसी का म्यूजिक है, that's how it is. क्या बात है, तुम अपसेट हो जाते हो इस सब चीजों से? I mean, यार, अपसेट क्या हो ना? मतलब, it's funny, विचारे को नहीं पता, अब क्या कर सकते हैं, उसको थोड़ी जाके मैं, I can't educate तगा. हुए नाम वर बे निशां कैसे कैसे, हुए नाम वर बे निशां कैसे कैसे, जमी खा गई, आसमा कैसे कैसे, बहुत ही मशूर ये शेर है, जो आपने अक्सर कई गवालियों में सोना होगा, कई घजलों में सुने होंगे इस अशार के चर्चे, आज इस ही शेर का, हम कलाकारो से कैसा संबंद है उस पर चर्चा मैं करने जा रहा हूँ इस नॉट टॉपिक जिससे कोई टुटॉरियल नहीं जिससे आप सीख सकते हैं लेकिन एक विचार है एक बात है एक डिबेट है जो मैं शुरू करना चाहता हूँ कई लोग इस पर बात कर भी रहे हैं अश्रेय हम किसी और कलाकार को दे रहे हैं इस पर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया है कि ओरिजनल्स को आप सुनें कवर वर्जिन्स सुनें जरूर सुनें लेकिन ये न मान लें कि वो जिसने गाया है जिसने उस गाने का cover version किया है original भी उसी का है तो उस पर थोड़ी सी research आपकी बनती है तो पूरा वीडियो देखिए आज इस पर मैं कुछ examples देकर चरचा करने जा रहा हूँ काम की बात मैंने की ही नहीं काम की बात मैंने की ही नहीं सबसे पहले तो जो शेर है मैं उस ही को समझाने की कोशिश करूँगा मेरा जो तरजमा बनता है मेरा जो interpretation है नाम ओवर यानि जिनके नाम हो सकते थे नाम चींज जिसे कहते हैं फेम जिसे कहते हैं प्रक्षात जिसे हम कह सकते हैं हिंदी में तो जो नामवर हैं यानि आक्चुली में उनका नाम होना चाहिए था वो बेन निशा रह गए यानि उनका निशा तक किसी को पता नहीं यानि वो एक्जिस्ट करते थे या नहीं वो भी नहीं मालूम और आसमा यानि की Metaphorically उस इनसान की प्रतिभा का स्तर बताया जा रहा है कि इतना उचा वो आदमी था इतने अवबल दरजे की कला इतने अवबल दरजे की सोच उस व्यक्ति में थी तो हुए नामवर बेनिशा कैसे कैसे, जमी क्हा गई आसमा कैसे कैसे ये मेरा अपना तरजम हैं काफी ऐसे Composers हैं जिनको हम नहीं जानते हम अक्सर गाने को सिंगर के साथ रिलेट करते हैं हम कहते हैं कि लताजी का एक गाना हम कहते हैं कि रफी सहब का एक गाना हम कहते हैं कि शोरदा का एक गाना मननडे सहब का एक गाना खुलाम अली जी की एगजल मेधी असनखास आप की एगजल हम सिंगर का नाम लेते हैं और कॉम्पोजर्ज होते हैं अलग यह हमें मालूमी नहीं होता जैसे मेरा ही एक्जामपल ले ली जी मेरी कई रचनाएं हैं ज़ादातर रचनाएं हैं जो मेरे पिताजी की हैं यानि असल रचनाकार वो हैं और मैं एक इमिटेटर हूँ एक सिंगर एक इमिटेटर होता है सिर्फ उसको कॉपी करके उतारके आपके सामने प्रस्तुत कर रहा है जो मैं भी करता हूँ ये मेरा अपना मानना है जरूरी नहीं है कि सब इस बात से इतिफाख रखें और इस चीज़ से अगरी करें ऐसा मैं कई सिंगर्स कई मुजिशन्स कई कॉम्पोजर्स से डिसकस कर चुका हूँ ये चीज़ कि हम उस गाने को सिंगर के नाम से जानते हैं अच्छा ठीक है भई वो गाना प्रख्या थी इसी वज़े से बना प्रसिद्ध बना ही उस सिंगर की थोड़ी सी प्रतिभा की वज़े से है स्वाभाविक है लेकिन सोच कर देखे आज हम अगर लता जी के गाने गाते हैं या आशा जी के गाने गाते हैं या नूर जहामायम का गाना गाते हैं या महरी साब की घजलें गाते हैं वो किस वज़े से गा पा रहे हैं हम गा क्या रहे हैं आच्छुली में हम गा तो शब्द रहे हैं हम गा धुन रहे हैं हम उनकी गाई की नहीं गा रहे हैं देखा जाये तो हाँ ये एक बात होती है कि composer जब उस गीत को बनाता है तो ये भी सोचता है कि किस से गवाना है singer को मद्दे नजर रखते हुए यानि उसको ध्यान में रखते हुए उस गीत की composition होती है कि यार अगर ये लता जी गाने वाले हैं इस गीत को थोड़ा सा ऐसा बना देते हैं क्योंकि वो उनके गाईकी के style गाईकी के standard से match कर रहा है पहली demand तो यह होती ही कि film situation की क्या demand है उस पर या विचार की क्या demand है उसके हिसाब से धुन बने या जैसे मैंने एक वीडियो दिया था ने कि सेंगर को मद्दे नज़र रखा भी जाता है अगर उस शब्दकार के शब्द नहीं हो कोई दूसरे शब्द हो जाते तब भी क्या वो गीत उतना ही चलता अगर वो धुन बनाने वाले ने धुन न बनाई होती किसी और की धुन होती क्या तब भी वो गीत उतना ही चलता या आवाज देने वाले की आवाज नहो के किसी और की आवाज होती क्या तब भी वो गीत उतना ही चलता एक गीत के पीछे ये तीन मुख्य चीजें तो होती ही है साजिंदे उनका भी अपना एक महत्व है कि जिसने साज बजाएं हैं उसमें इंस्ट्रुमेंट्स बजाएं हैं उनका भी उतना ही महत्व है और आज की तारीख में देखें तो म्यूजिक प्रोडक्शन और अर्रेंजमेंट ये भी एक एडिशन हो गया है पहले तो सिर्फ इतना ही था कि एक गाने वाला है एक हार्मोनियम तबला बजाने वाला या सितार या सारंगी बजाने वाले हैं और उसके बाद बस उनको श्रया चला जाता था लेकिन आज की तारीख में एक गाना बनाने में बहुत से लोग इंवाल्ड है तो क्या ऐसा है कि सिर्फ singer या सिर्फ composer या सिर्फ lyricist की वज़े से वो गाना चल रहा है या बाखी लोगों का भी योगदान है या आज की तारिख में कहें तो music videos का जमाना है तो क्या उसमें जो act करने वाला hero है उसका भी बड़ा योगदान है तो ये बड़ी ही complicated और सोचने विचारने वाली चीज है और ये इस पर मैं बात इसी ले कर रहा हूँ पेकुस हम भी तो एक singer हैं हम भी तो अपना गाना जो है सब ही लोगों को सुनाने की कोशिश कर रहे हैं तो हमें श्रेय किसको कितना देना चाहिए वो जान लेना भी जरूरी है सिर्फ ये नहीं होता है कि hero का दारोमदार होता है main actor, lead actor का दारोमदार होता है कि वो picture चलेगी या नहीं चलेगी अगर उसमें story नहीं है scripting अच्छी नहीं है screenplay अच्छा नहीं है, execution अच्छा नहीं है promotion अच्छा नहीं है तब भी वो picture नहीं चल पाती movie नहीं चल पाती है तो इसमें दोश आप hero को नहीं दे सकते और कई बार उस पर दारोमदार आ जाता है हाल ही में मैं शारूख खान साब का एक interview देख रहा था उसमें वो बोले कि being a superstar ये मेरी जिम्मेदारी बन जाती है कई बार गर्ण बार रिख अखे एक हँपन हाया दोस्त के साथ एसे हासे विनोध थोड़ा मजाख की बात चल रही थी तो उसने बोला कि आपको पता महाभारत किसने लिखी है तो मैंने कहा महाभारत तो गनेश जी ने लिखी थी तो मैंने उसको बताया समझाया कि गणपती जीने है, गणेश जीने तो सिर्फ scripting करिये, लिखा है बोली तो महरशी व्यास जीनन है तो लिखना जो है वो यहाँ से नहीं हो रहा है तो मैं भी लिख सकता हूँ मावरत, मैं भी type कर सकता हूँ लिखना यहां से है, creation सोच है जिस पर A.R. रेमान साब का भी हाल ही में जो ये गानों का recreation हो रहा है उस पर उन्होंने बोला था कि आप recreation कैसे कर सकते हैं किसी गाने का आप बोलते हैं कि मैं reimagine कर रहा हूँ कि वो composer की जो धुने आप होते कौन है रेमाजन करने वाले उसकी एक रचना थी, उसकी एक सोच थी उसकी एक फिलोसफी थी उस गाने के पीछे आपने उसको बदल दिया तो यह injustice होती है बड़ा ही unfair मामला है तो यह कुछ बाते हैं जो जान लेना जरूरी है जैसे की उस्ताद रफीक हुसेन खासाब यह एक बड़े ही famous composer है जिनके बार में मैं भी नहीं जानता था मुझे लगता था कि गुलामली साहब की सारी compositions गुलामली साहब की होती है बिकॉस वो एक composer भी है जिस तरह से मैं हूँ मैं एक गाना भी गाता हूँ मैं compose भी करता हूँ मैं लिखता भी हूँ लेकिन जितनी compositions मैं गाता हूँ वो सारी मेरी नहीं होती है उसमें से अधिक तर मेरे पिता जी की है यहाल ही मैं मैंने अपने किसी friend की composition भी गाई मेरे गुरुओं के compositions भी गाई, मेरी अपनी भी गाई गुलाम अले जी, रफिक भाई के compositions इतने खुबसुरत गाएं है किस-किस का नाम दो, क्या है, मतलब किस्सा है महरोगफा करू न याद वही पलकों का जपकना तमाम उम्र कितने खुबसुरत compositions, क्या variety है और गुलाम अली साब की केसट आई थी, जो बहुत मकबूल, पूरी दुनिया में हुई दिल डोलदा, उसमें मैंने गुलाम अली साब के साथ जूट जुगाए थे, वो सारी ट्यूने उनकी थी लेकिन उनके साथ एक बड़ा जो ट्रेजरी हुई है तो वो जान लेना जरूरी है, कि हम एक्चुली में उन्ही शब्दों को, उन्ही रचनाओं को गा रहे हैं, जो किसी के यहां से उपजी हैं, गले या आवाज देने वाले तो बदलते रहते हैं, वही एक सिंगर के, वही एक गाने के अलग-अलग वर्जिंस भी तो होते हैं, यही किशोरदा ने गाया, यही परवीन सुल्ताना जी ने गाया, वही गाना मन्ना डेजी ने भी गाया नहीं, एक सिंगर को गवाने वाला उसका music director होता है, उसने directions दी हैं कि इस इस तरस से तुम्हें गाना होगा, तब जाके वो सामने आया है, एक actor, एक अभिनेता के पीछे एक director होता है, तो गाने वाले को सब जानते हैं, गवाने वाले को नहीं जानते हैं, हुए नाम अगर बे है, वो विचार उनका है, जब आप सुनते हैं, ऐ मेरे वतन के लोगों, जरा आँख में भर लो पानी, तो जरा सोचिए, कवे प्रदीप जी के कलम से निकले गए ये शब्द हैं, जो हमारे दिल को छूते हैं, हाँ, सुवाभावे के, but of course, बिल्कुल भी deny नहीं कर रहा हूं कि लता जी की मधुर और मारमिक आवाज ने इस गीत में जान दी, लेकिन वो गीत में जान देने के लिए उसके शब्द होने जरूरी थे, और लोगो जरा आँख में भरलो पानी, जो शहीद हुए हैं, उनकी जरा याद करो कुर्बानी इसी तरह से, जैसे मनोज मुंतशिर जी हैं, जो आज के फिल्म के लेखक हैं, या इरिशाद कामिल साहब हैं, या सुवानद किरकरे जी हैं, ये लेखकों के नाम है, उनको भी जानी है, वो कहानी किसकी है, जब फिल्म को आप देखकर आते हैं, और कहते हैं, आर यार आज मैं गाता हूं या कोई और गाता है या कोई और गाता है जो cover versions बनते हैं हाँ ये होता है कि एक singer के एक fanbase होता है तो उस वज़े से वो गाना थोड़ा जादा प्रसिद्ध हो जाता है लेकिन उस गाने की जो मर्म है वो उसके लेखक वो उसके संगीतकार का होता है गायक भ या खुद से तयार किया गाना सुना शब्द पढ़े और उसकी composition देखके आपने तयार कर लिया लेकिन अब इसमें जो बारीकियां हैं वो मैं आपको बताऊंगा और बारीकियां सुधारने के बाद आप जो खिल के सामने आएंगे तो वो सुनने में तो ये लगेगा कि क्य क्या बात है यार तुमने क्या गाया मगर ये कोई नहीं सोचेगा कि क्या बात है ये गवाया किसने तुम्हे यार ये जगह तो वो जगह हमारी नहीं वो जगह किसी और की थी यानि वो जो हरकत है वो जो भाव है वो किसी और ने दिया था तो ये जान लेना जरूरी है बिल की तारीख में तो हम कह देते हैं कि शारुख खान साब का गाना है अरे शारुख खान साब का कैसे हो गाना वो तो सिर्फ फिलमाए गए हैं उस पे वो तो चहरा है उस गाने का जैसा मैं हमेशा कहता हूँ न निदा फाजली साब की जो अपने पता की वफात पर उन्होंने जो पिता हैं, उनकी सोच वो ही मैं हूँ, हाँ मेरा इसमें अपना योगदान भी है, लेकिन हम सब अपने गुरुओं, टीचर्ज और अच्छे एक्सपीरियंस, बुरे बुरे एक्सपीरियंस का एक समावेश होते हैं, तो हमारे गाई की हो, हमारे सोच विचारों, उसके बीचे हमारे गुरुजन होते हैं, तो उन गुरुजनों को पूजना, उन गुरुजनों को जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि जड़ वही है, तैयार वही कर सकता है, यही फर्क होता है, एक गुरु और एक कलाकार में, यही फर्क होता है, एक डिरेक्टर, म्यूजिक डिरेक्टर और एक सिंगर में, एक सिंगर अच्छा गा सकता है, लेकिन एक म्यूजिक डिरेक्टर आपको अच्छा गवा सकता है, एक सिंगर हो सकता है कि आपको उतना अच्छा गवा ही न पाए, क्योंकि वो बारीखिया जानता ही नहीं था, वो तो एक पपेट था, लेकिने, तो आज असाद नियाज अहमद खाँ साब, महिदीयसन साभ की काफी कॉमपोजिशन जो है वो उस्ताद नयाज अहमद खाँ साब ने किये, ये मुझे हाल ही में मालूम चला है हमने आपको भी गवाया और मेरियसन को भी गवाया वाँ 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 और दोनों को दोनों की तरह गवाया इसे कई कॉम्पोसर्स हैं बॉलिवूड में तो चलो हमें मालूम चलता है कि हम डिस्क्रिप्शन चेक कर लेते हैं जैसे पहले नहीं होता था पहले ऐसा भी नहीं होता था कि लिरिसिस्ट का नाम टाइटल में या कैसिट पे सीडी पे या इवन डिस्क्रिप्शन में होता था लेकिन आज होने लगा है क्योंकि कई लोग हैं जो हक के लिए लड़ रहे हैं बोल रहे हैं कि नहीं यह कहानी हमारी है यह सूच तो हमारी है और इसी का एक पहलू ये भी है गोस्ट रैइटिंग या गोस्ट कॉमपोजिशन ये भी एक डार्क साइड है इंडस्ट्री का कह लो या हमारे संगीत जगत का कि वो आक्च्छली में कॉमपोजिशन किसी और नहीं करी लिखा किसी और ने और चंद पैसों के लिए उसने उसका श्रिय बेच दिया तो actual में कलाकार तो वैसे यही होता है कलाकार कभी plagiarism से डरता नहीं असल जो कलाकार है क्योंकि उसे पता है समुद्र से चाहे कोई कितने भी रत न निकाल ले उसका नाम रतना कर ही रहता है ये बात मेरे पिताजी को एक वक्त पे एक इनसान ने कही थी जब वो दुख मना रहे थे कि यार मेरी हजार गाने लिखे थे मैंने उस डाइरी में मेरी रतना ही थी वो डाइरी चोड़ी हो गई और बड़े दुखी हुए कि यार मेरे हजार गाने, मेरे हजार थौट्स थे तब एक विक्ती ने उनको यही चीज कही कि अरे तुम समुद्र हो तुम्हारे अंदर से चाहे कोई कितने रतना निकाल ले तुम्हारा नाम रतना कर ही रहेगा तो वो बात भी हो जाती है लेकिन हाँ फिर भी उश्रेह देना जरूरी है तो पहचानिये, जानिये, खोजिये, ढूंडिये ये गाना किसका है, लिखा किसने है, ये विचार किसका है क्योंकि एक गाना एक विचार होता है, एक थौट होता है वो रचना एक विचार होती है वो किसी के दिमाग से उपजी है जो उसने शब्द कह दिये उन शब्दों के मताबिक किसी ने धुन बना दी और उस धुन और शब्द के भाव के मताबिक किसी ने गा दिया तो ये कुछ बाते हैं जिस पर आज मुझे ऐसी सर्चा करने का मन किया तो मैंने सोचा वाइनॉट अपने दर्शकों के साथ ही सही तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए और खोज मिलेगी कि ओरिजिनल किसका है